हम ls-l कमाड का प्रेयोग long directory listing के लिए कर सकते हैं हमें हर एक फाइल का type उसके permission string के पहले अक्षर से पता चलता है यहां पर हमें बहुत से d और एक dash दिखाई देता है अब हम working directory बदलेंगे हम home से root folder में जाएंगे और ls-l कमाड दुबारा से चलाएंगे यहां पर हमें कुछ फाइलें l file type की दिखाई दे रही है अब हम device folder के भीतर जांकेंगे ls-dev-alr इस कमाड से हम dv folder की सारी फाइलें एक long list में देख सकते हैं और r parameter की वह जैसे हम इसके up folders यानि के sub folders के भीतर भी देख सकते हैं यहां पर हमें बहुत सारी फाइलें l, c और b इस file type की दिखाई दे रही हैं Linux में फाइलों के प्रकार ls-l command का प्रयोग करने पर हम हर एक file के type को permission string के file character से जान सकते हैं Linux में अलग-अलग file के लिए अलग-अक्षरों का इस्तिमाल नीचे दिखाय गया है plain file या regular file के लिए dash, directory या folder के लिए d, symbolic link के लिए l, block special file के लिए b, character special file के लिए c, socket के लिए s, named pipe के लिए p plain file या regular file Linux में उसको कहते हैं जिसमें data या जानकरी लिखी हुई होती है जैसे asci file, binary data file या executable binary की file या ic file जिसमें किसी program का input या output लिखा हुआ है directory, Linux में एक directory भी एक file ही होती है, जिसमें उसके sub directory और file की list लिखी हुई होती है special files, character file और block device file, Linux में special file है device के input और output के लिए इस्तिमाल की जाती है ये file है, slash dev folder में देखी जा सकती है, इन्हें character के माध्यम से या raw device access और block input output के लिए करमशा इस्तिमाल किया जाता है, links, Linux में link याने एक file को अलग-अलग नाम देकर उसका इस्तिमाल करना इसमें hard link और symbolic link ऐसे दो तरह के link होते हैं, socket, Linux में socket वे file हैं जिनें दो प्रोसेस के बीच में जानकारी के linden के लिए इस्तिमाल किया जाता है socket को system के port से जुड़ा हुआ, linden करने के एक center की तरह समझा जा सकता है named pipes, Linux में एक program के द्वारा भेजी गई जानकारी, दूसरे program तक पहुंचाने के लिए pipe नाम के command का इस्तिमाल किया जाता है named pipes या FIFO special file ये linux file system का हिस्सा है, इन्हें अलग-अलग process के द्वारा जरुत पढ़ने पर लिखने या पढ़ने के लिए इस्तिमाल किया जाता है तो ये हैं linux में इस्तिमाल होने वाले अलग-अलग file के types